Hello friend, welcome to my channel. तो बहुत बहुत स्वागत है आप लोग को मेरे चैनल में। तो मैं आज ना आप लोग के साथ home tour video share करूंगी। उतना भी मेरा घर उतना भी अच्छा नहीं है, बन ही रहा है, बन के अभी पूरा तैयार नहीं हुआ है। तो जो भी है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए मेरे वीडियो में बने रहिए और आप लोग वीडियो को पूरा देखना, तभी आप लोग को समझ आएगा कि मेरा किस तरह से घर मतलब बना है और कुछ समझ नहीं पाएंगे। चलिए पहले वीडियो देख लीजिए पूरा, उसके बाद मिलती हूँ। अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो आप लोग देख लीजिए पहले।
तो फ्रेंड यहाँ है मतलब ये गेट के बाहर का मतलब ये है, यहाँ से मेरा गेट चालू होता है। तो ये ये बगल का रूम, ये दूसरा आदमी का रूम जो बन रहा है ना, वो कोई खारा आदमी, तो ये, ये दूसरा आदमी का रूम है और यहाँ से मेरा घर चालू होता है। तो ये मेरा ये गेट है ना, तो ये खिड़की है और ये गेट है दूसरे रूम का। तो ये गेट है, ये गेट मतलब अपनी मर्जी से खोल सकते हैं, निकाल सकते हैं। और ये जो पर्दा लगा है ये मेन गेट है, तो ये इस पे मेन गेट लगेगा, ग्रिल लगेगा इस पे। तो मेन गेट मेरा यही हो गया। तो यहाँ से मतलब आंगन में एंट्री होता है यहाँ से, और उसके बाद सीधा जाएंगे तो बगल में एक रूम है रोड साइड में। तो एक रूम ये हो गया। इस रूम में ना पहले भैंस बनाता था, तो अभी फिलहाल भैंस नहीं है, अभी भैंस भी बिका गया है। तो इसमें एक चौकी रखा है, इसमें मेरे ससुर जी सोते हैं इस, इस रूम में। तो जैसे जैसे तैसे हैं ऐसे ही है। तो एक रूम ये हो गया रोड के साइड में, और देखा, और यहाँ पे नादी रखा है। ये सब कुछ, ये सामान सब जो रहता है गांव में से ही सामान सब रहता है कुछ कुछ। और ये आंगन हो गया। तो ये देखिए ये वाला रूम, और ठीक बगल में ये किचन है। तो ये ये पर्दा लगा है वो किचन है। और ये बरामदा हो गया। और ये देखिए किचन, तो ये किचन है, किचन से भी ऐसे ही है। तो मैं फ़िलहाल एडजस्ट करके इसी में मैं खाना वाना पकाती हूँ अभी। तो सारा सामान ऐसे ही है। तो मैं यहाँ पे ये बर्तन रखने वाला है, बर्तन रखने वाला के नीचे ना वो मतलब बेसन लगेगा, बर्तन धोने वाला जो स्लैब होता है तो वो लगेगा इसमें। तो मैं इस पे एक तख्ता रख के और उस पर मैं कुछ कुछ सामान बर्तन रखती हूँ, बर्तन का टोकरी। तो यही या ऐसे ही है। तो अभी पूरे किचन में अभी कुछ प्लास्टर का काम नहीं हुआ है, तो मैंने एडजस्ट करके इसी तरह से सारा सामान डब्बा उब्बा जितना भी होता है सारा सामान मैंने लगा लिया है। ये, ये सब्जी इसमें रखा है, सब्जी रखने वाला है। और ये खाना उना जो बन बना है वो खाना उना ऐसे ही मतलब है, चूल्हे पर का खाना रहता है तो इसलिए काला काला मतलब हो जाता है यहाँ पे।
चाहे कितना भी साफ़ करो, हर हफ़्ता में साफ़ करते हैं, फिर भी चूल्हा का बर्तन ना काला पड़ ही जाता है। और ये सामने है मेन गेट, जो मेन गेट मैंने दिखाई थी लाल पर्दा की जगह तो यही मेन गेट है। मेन गेट मतलब बन के आ गया है, इसको सेट करवाना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा मेन गेट इस तरह से कुछ है, दो दो गेट वाला है। बीच में से बीच में से मतलब लगेगा, दो गेट है इसमें तो दो पल्ला वाला। और ये हो गया छत पे जाने का सीढ़ी। आ सीढ़ी के अंदर में जो है तो वो कुछ कुछ सामान मतलब फालतू सामान सब जो रहता है वही सामान सब रखने के लिए है। और उसके बाद ये है दूसरा रूम। तो ये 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 भी नया ही रूम है तो ये दूसरा रूम है। तो ये रूम में देखिए, ये तो और मतलब पूरे है कि क्या बोलते हैं इसको, ये रूम बन गया है पूरे सामान सब रखने वाला। तो तो इस रूम में कुछ काम नहीं करते हैं, सिर्फ़ यहाँ पे सो सोते हैं। तो ये इसमें मेरे सासू मम्मी सोती है इस रूम में, मच्छरदानी जो लगा है वहाँ पे सिर्फ़ सोती है और कोई कोई काम नहीं होता। जितना भी मतलब घर, जितना भी फालतू सामान सब रहता है, फालतू सामान नहीं, इसमें दाना उना का ही सामान रहता है, जैसे दाल चावल ये सब जो रहता है यही सामान सब रखने के लिए अभी फ़िलहाल रख दिए हैं। कपड़ा उपड़ा सब जो रहता है इधर उधर का कपड़ा उपड़ा सब, तो ये सारा कपड़ा सब इस रूम में रहता है। और ये है मतलब ये रूम है, ये इसमें मैं रहती हूँ, ये पहले से ही ये रूम बना है, तो पहले एक ही रूम बना था, तो इसमें मैं रहती हूँ। तो ये मेरा बेडरूम है। तो ये यहाँ पे आएँगे तो ये एक बेड रखा है मेरा। और यहाँ पे ये यहाँ पे ना बिना मच्छरदानी का तो काम ही नहीं चलता है, हर कोई बिहार में गांव में ना मच्छरदानी लगा के ही सोता है। और यहाँ पे टीवी हो गया, खिड़की में ये सब हो गया। तो मेरा ये मंदिर भी मेरा बेडरूम में ही मंदिर है। तो कुछ इस तरह से मेरा रूम दिखता है। मैंने <clears throat> और यहाँ पे जो सब ये पन्नी में देखने ना रहा है, काला काला पन्नी, तो इस सब में भी कुछ कुछ सामान सब है, जैसे मतलब मैं फूल उल बनाती हूँ, गुलदस्ता सब जो बनाती हूँ ना, उसी सब का सामान है। ऊन है, गेट पर्दा सब जो बना रही थी मैं, उसी सब का कुछ कुछ सामान है। और यहाँ पे है, यहाँ पे ये छज्जी है, छज्जी के अंदर भी, भी बहुत सारा सामान है। तो मैं इसमें एक साड़ी का पर्दा लगा दी हूँ। ये रहा पंखा का। तो यहाँ पे ये देखिए, मैं ये ये साड़ी, और ये भी यहाँ पे भी ये खिड़की है, तो मैं इसमें भी खिड़की में पर्दा लगा दी हूँ अभी। और ये मेरा सामने में शीशा ऐना, तो मैं इसमें दिख रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ। सो तो मेरा रूम कुछ इस तरह से दिखता है। अभी मतलब रूम का ना बहुत सारा सामान बहुत सारा है, मतलब कोई भी सामान ना अच्छा तरह से सेट नहीं हुआ है। जब घर का प्लास्टर हो जाएगा तब तो सब सामान सेट करके रखेंगे, अभी तो ऐसे ही जैसे है।
तो ऐसे ही काम चल रहा है। फिर भी मैं बहुत समेट के बहुत कुछ करके रखती हूँ, लेकिन घर में बच्चा है तो बच्चा फैला ही देता है। यहाँ पे मेरा सिलाई मशीन है और सिलाई मशीन के ऊपर मैं ये चादर उधर स्वेटर निकाल के जो रखे हैं, तो ये यही सब है। और ये सामने ये कल है नल, तो इसी पे से पानी उनी पीते हैं, नहाना धोना पानी का सारा काम इसी से होता है। और ये बीच आंगन में ही चूल्हा हो गया है। पहले चूल्हा ना इस साइड था, ये कोना में जो दिख रहा है ना काला काला, इस कोना में चूल्हा था, तो यहाँ से तोड़ के बीच आंगन में कर दिया है। ये जो खाट देख रहे हैं ना, तो रात को यही वाला खाट मेन गेट पे लगाते हैं ताकि कुत्ता ना आए रात को। नहीं इससे चोर वोर का तो डर नहीं होता, लेकिन कुत्ता का ज़्यादा डर होता है। कुत्ता आ जाता है तो किचन में घुस जाता है, तो किचन का मतलब खाने का सामान लेके भाग जाता है, खा लेता है। तो इस तरह से मेरा घर दिखता है कुछ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रेलिंग भी ऊपर में जो बाउंड्री बना रहता है छत पे, तो बस कुछ ही देर दूर बना है। और इधर जो पुराना वाला घर है ना, इसी मेरा घर ना बहुत नीचे बन गया है। ये पुराना घर की वजह से ना ये नया घर भी उसी के बराबर में बना, तो इसलिए थोड़ा बरामदा बहुत नीचे हो गया है। तो चलिए कोई नहीं, जो होता है अच्छे अच्छा ही होता है। तो मेरा इस तरह से कुछ घर दिखता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा घर मेरा जैसा भी है, तो घर तो घर ही होता है। तो यहाँ पे देखें मेरा किचन बहुत बड़ा किचन बन गया है। किचन में भी गेट उट सब भी लगना है। और यहाँ पे देखिए चारों साइड से कुछ इस तरह से दिखता है। और मैं अभी ये दिखा रही हूँ जीने का सीढ़ी का मैं दिखा रही हूँ, तो मैं छत पे जा रही हूँ अभी, तो मैं छत का भी दिखा देती हूँ थोड़ा। तो और यहाँ पे देखिए गिट्टी बालू ये सब भी मिक्स करके मतलब रखा है, काम वाम चलता रहता है बीच बीच में कुछ कुछ। तो अभी ऐसे ही है कि जैसे तैसे सारा कुछ है। और और इधर दूसरे आदमी सब का रूम मतलब बन रहा है, वही सब है। तो मेरा छत इस तरह से दिखता है। और और इधर रेलिंग नहीं हुआ है तो उधर देखिए, और उधर ना से ये लकड़ी उकड़ी का है जलावन जो, जो चूल्हे में जलाते हैं लकड़ी, खाना पकाते हैं, उसके लिए कुछ कुछ रखा है, गोईठा ये उपला उपला सब रखा है। तो चलिए अगर वीडियो अच्छा लगे हो तो सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करिए।